Addition of Polynomials. इस वीडियो में हम Polynomials की एडिशन सीखेंगे। Polynomials क्या होते हैं? ऐसे अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस जिनके अंदर एक या एक से ज़्यादा टर्म्स हों। पॉली का मतलब होता है मैनी और नॉमियल्स का मतलब होता है टर्म्स, यानी ऐसे अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस जिनके अंदर एक या एक से ज़्यादा टर्म्स होती हैं। अलजेब्राइक एक्सप्रेशन या टर्म से क्या मुराद है? जब हम नंबर्स या अल्फ़ाबेट्स को मिलाकर अलजेब्राइक ऑपरेशंस की मदद से, यानी प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई और डिवाइड की मदद से इन्हें कंबाइन करके एक एक्सप्रेशन बनाते हैं तो उसे हम कहते हैं अलजेब्राइक एक्सप्रेशन। फॉर एग्जांपल, अगर हम लिखते हैं टू ए प्लस बी, तो ये क्या है? ये एक अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है। इसके अंदर हमने नंबर्स को भी यूज़ किया हुआ है, अल्फ़ाबेट्स को भी यूज़ किया हुआ है और अलजेब्राइक ऑपरेशन, अरिथमेटिक ऑपरेशन भी है, यानी कि प्लस भी है। तो इसे हम कहते हैं कि ये एक अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है। इसी तरह से अगर हमारे पास हो four x square plus three x minus two y, ये भी एक अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है। इसमें अल्फ़ाबेट्स भी यूज़ हुए हैं, नंबर्स भी हैं, अरिथमेटिक ऑपरेशंस भी हैं और इसमें पावर्स की शक्ल में भी नंबर्स लिखे हुए हैं। तो इस तरह के एक्सप्रेशंस को हम Polynomials कहते हैं। टर्म्स क्या होती हैं? Polynomials में या उनके एडिशन में टर्म्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जैसे अगर हम इस पहले वाले पॉलिनॉमियल को देखें तो इसके अंदर यहाँ से एक टर्म शुरू होगी और अरिथमेटिक ऑपरेशन से पहले पहले ये एक टर्म कंप्लीट है, यानी कि प्लस से पहले टू ए एक टर्म है, इसी तरह प्लस के बाद बी दूसरी टर्म है। तो इसके अंदर टोटल कितनी टर्म्स हैं? इसके अंदर टोटल टू टर्म्स हैं। इसी तरह यहाँ पर एक टर्म है फोर एक्स स्क्वायर, फिर थ्री एक्स और फिर टू वाई, तो इसके अंदर कितनी टर्म्स हैं? थ्री टर्म्स हैं। तो जब हम Polynomials को ऐड करते हैं तो हमने टर्म्स का ख्याल रखना होता है। अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। हमारे पास है add seven x plus three x square minus four x cube plus two x y and minus four x square plus five x minus eight plus two x cube minus three x y. तो ये हमारे पास दो Polynomials हैं जिन्हें हमने ऐड करना है। Polynomials को दो तरह से ऐड किया जाता है। एक मेथड है वर्टिकल मेथड और दूसरा है हॉरिजॉन्टल मेथड। तो पहले हम वर्टिकल मेथड को डिस्कस कर लेते हैं। वर्टिकल मेथड में हमने दोनों Polynomials को ऊपर नीचे इस तरह से रखना है कि उनकी जो एक जैसी टर्म्स हैं वो आमने सामने यानी ऊपर नीचे आए। एक जैसी टर्म से मुराद क्या है? हमने नंबर्स को नहीं देखना होता, हमने इस तरह के जो वेरिएबल्स या अल्फ़ाबेट्स हैं इनको देखना होता है जिसमें ये अल्फ़ाबेट सेम होते हैं। जैसे यहाँ पर सेवन एक्स और दूसरे वाले में फाइव एक्स के साथ एक्स सेम है, तो ये एक ये लाइक टर्म्स होंगी यानी एक जैसी टर्म्स होंगी, तो इनको हमने ऊपर नीचे रखना है। तो पहले हम ऊपर वाला पॉलिनॉमियल एज it is लिख लेंगे। हम लिखते हैं seven x plus three x square Minus four x cube plus two x y. अब हमने जो सेकंड पॉलिनोमियल यहाँ पर लिखना है उसके हमने फर्स्ट टर्म को देखना है, तो वो क्या है, माइनस फोर एक्स स्क्वायर। तो हमने एक्स स्क्वायर वाली टर्म के नीचे उसको लिखना है, यानी कि हमने थ्री एक्स स्क्वायर के नीचे लिखना है minus four x square. Next है five x plus five x, तो प्लस फाइव एक्स आ जाएगा सेवन एक्स के नीचे, क्योंकि ये लाइक टर्म्स हैं, यानी कि इनके जो वेरिएबल्स और उनकी पावर्स हैं वो सेम है। इसी तरह से नेक्स्ट है माइनस एट। अब माइनस एट के साथ कोई भी अल्फ़ाबेट या वेरिएबल नहीं लिखा हुआ, तो इसे हम कहेंगे कि ये एक कांस्टेंट टर्म है और ऊपर वाले पॉलिनोमियल में कहीं पर भी कांस्टेंट टर्म नहीं दी गई, तो इसलिए इसे हम यहाँ पर साइड पे लिख लेंगे। यानी हम यहाँ पर ये कंसीडर करेंगे कि जो कांस्टेंट टर्म ऊपर वाले वेरिएबल, अ, पॉलिनोमियल में थी वो ज़ीरो थी, तो हम कांस्टेंट्स को इस तरह से लिखेंगे। नेक्स्ट है two x cube, plus two x cube आ जाएगा फोर एक्स क्यूब के नीचे plus two x cube. Next है माइनस थ्री एक्स वाई, तो यहाँ पर टर्म है प्लस टू एक्स वाई, तो ये आ जाएगा माइनस थ्री एक्स वाई। तो अब हमने देखा कि हमने सारी टर्म्स को अलाइन कर दिया है, यानी लाइक टर्म्स को ऊपर नीचे लिख दिया है। तो अब हम इनको ऐड कर लेंगे। सिंपली ऐड करने के लिए क्या करना है, हमने इनके साइंस देखने हैं, यानी इनके साथ कौन से साइन लगे हुए हैं और उसके अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करना है। तो हम यहाँ से हम लेफ्ट साइड से भी स्टार्ट कर सकते हैं और राइट साइड से भी स्टार्ट कर सकते हैं, यानी जब हम Polynomials को ऐड कर रहे होते हैं तो हम किसी भी साइड से एडिशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो हम पहले लेफ्ट साइड से स्टार्ट कर लेते हैं। लेफ्ट साइड पर हमारे पास है सेवन एक्स और इसके नीचे है प्लस फाइव एक्स, यानी दोनों प्लस वाले, अ, नंबर्स हैं, तो सेवन प्लस फाइव आ जाएगा ट्वेल्व और इनकी जो कॉमन टर्म है या कॉमन वेरिएबल है एक्स वो इसके साथ आ जाएगा। नेक्स्ट है plus three x square minus four x square, तो ये हमारे पास एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स हैं और उनके कॉफिशिएंट्स क्या हैं, यानी नंबर्स क्या हैं, प्लस थ्री माइनस फोर। तो अगर हम यहाँ पर लिखें प्लस थ्री माइनस फोर तो ये क्या होगा, प्लस थ्री और माइनस फोर में जो बड़ा वाला नंबर है वो फोर है और उसके साथ माइनस है, तो इन्हें हम माइनस करेंगे पहले, तो ये आ जाएगा वन और बड़े वाले नंबर के साथ माइनस है तो ये आ जाएगा माइनस वन, तो ये बन जाएगा minus one x square. Next है माइनस फोर प्लस टू, तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे, यानी कि टू आ जाएगा और बड़े वाले नंबर के साथ क्या है माइनस, तो ये आ जाएगा माइनस टू और इनकी जो कॉमन टर्म है यानी कि इनका जो कॉमन वेरिएबल पावर के साथ है वो इसके साथ आ जाएगा एक्स क्यूब। नेक्स्ट है plus two x y minus three x y, तो इसको अगर हम देखें तो ये माइनस होंगे क्योंकि दोनों के साइन डिफरेंट हैं, ये आ जाएगा वन एक्स वाई और बड़े वाले नंबर के साथ या बड़े वाले कॉफिशिएंट के साथ माइनस है तो यहाँ पर हम लिख लेंगे माइनस। इसी तरह प्लस ज़ीरो और माइनस एट करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस एट। तो ये हमारे पास फाइनल एडिशन करने के बाद आंसर आ गया <clears throat> दोनों गिवन Polynomials का। ये जो मेथड हमने डिस्कस किया है इसे हम कहते हैं कि ये वर्टिकल मेथड है, यानी हमने दोनों Polynomials को ऊपर नीचे रखकर सॉल्व किया है। नेक्स्ट मेथड है हॉरिजॉन्टल मेथड। हॉरिजॉन्टल मेथड में हम किस तरह से Polynomials को ऐड करते हैं, पहले हम दोनों Polynomials को लिख लेंगे। तो पहला वाला पॉलिनॉमियल है seven x plus three x square minus four x cube plus two x y, और उसके बाद हम यहाँ पर प्लस का साइन डालेंगे क्योंकि हमने इसके अंदर दूसरे पॉलिनॉमियल को ऐड करना है, और फिर ब्रैकेट लगाकर हम दूसरा पॉलिनॉमियल लिखना शुरू करेंगे। Minus four x square plus five x minus eight plus two x cube minus three x y. यहाँ पर हमने ब्रैकेट इसलिए लगाई होती है, इसको आप अपनी आदत बना लें कि जब भी हमने Polynomials को ऐड या सब्ट्रैक्ट या कोई भी ऑपरेशन अप्लाई करना है तो ब्रैकेट हमारी हेल्प करती है कि उससे गलती के चांसेस कम रह जाते हैं। तो जिस तरह से मैंने पहला पॉलिनॉमियल एज it is लिख लिया, फिर प्लस के साथ दूसरे पॉलिनॉमियल को ब्रैकेट में लिख लिया। तो इसको सॉल्व किस तरह से करेंगे, पहले हमने इस ब्रैकेट को ओपन करना है। हम लिखेंगे seven x plus three x square minus four x cube plus two x y minus plus minus minus four x square, यानी अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो बाहर प्लस है तो अंदर किसी के साइन के साथ कोई चेंज नहीं आएगा। यही ब्रैकेट लगाने का फ़ायदा होता है कि अगर इनकेस यहाँ माइनस होता तो अंदर सारे साइन चेंज होते। तो ये आ जाएगा plus minus minus four x square plus five x minus eight plus two x cube minus three x y. तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इस स्टेप में हॉरिजॉन्टल मेथड में क्या होता है कि एक ही लाइन में हम लिखकर सारे टर्म्स को ऐड कर लेते हैं। तो इसमें भी वर्टिकल मेथड की तरह पहले हमने लाइक टर्म्स यानी एक जैसी टर्म्स को इकट्ठा करना होता है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेवन एक्स और एक्स वाली जो नेक्स्ट टर्म है वो इसके साथ आ जाएगी यानी प्लस फाइव एक्स। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे seven x plus five x. उसके बाद <clears throat> अब मैं यहाँ पर इसको अंडरलाइन करती जाऊंगी ताकि मुझे पता चले कि ये टर्म मैं पहले लिख चुकी हूँ। उसके बाद नेक्स्ट टर्म आ जाएगी प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, तो इसके साथ एक्स स्क्वायर वाली टर्म आ जाएगी जो कि है माइनस फोर एक्स स्क्वायर। इसको हल्का सा अंडरलाइन कर लेते हैं तो ये आ जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर। उसके बाद है minus four x cube minus four x cube और इसके साथ आ जाएगा प्लस टू एक्स क्यूब, उसके बाद है प्लस टू एक्स वाई, तो ये आ जाएगा प्लस टू एक्स वाई और इसके साथ आ जाएगा माइनस थ्री एक्स वाई। तो अगर हम यहाँ से देखें तो हमने सारी टर्म्स लिखना शुरू की थी, ये अंडरलाइन है तो ये रह गई, तो इसको हम लिख लेंगे माइनस एट। तो यहाँ से हमने सारी टर्म्स को लिख लिया। अब हम इनको ऐड करना शुरू करते हैं। तो seven x plus five x क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ट्वेल्व एक्स, फिर plus three x square minus four x square, तो इसमें आ जाएगा प्लस माइनस माइनस होगा यानी वन आ जाएगा। बड़े वाले नंबर के साथ माइनस है तो वन के साथ माइनस लिखेंगे और इन दोनों के साथ क्या है एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स स्क्वायर। उसके बाद हमारे पास क्यूब वाली टर्म्स हैं तो minus four x cube plus two x cube, इनको जब हम ऐड करेंगे या सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस फोर प्लस टू, यानी इन्हें माइनस करेंगे, दोनों के साइन डिफरेंट हैं और बड़े वाले नंबर के साथ माइनस है तो माइनस टू आ जाएगा, इसके साथ आ जाएगा एक्स क्यूब क्योंकि इन दोनों के साथ एक्स क्यूब था। नेक्स्ट है plus two x y minus three x y, तो इन दोनों के साइन भी डिफरेंट हैं तो टू माइन, थ्री माइनस टू वन और बड़े वाले नंबर के साथ माइनस है तो ये आ जाएगा माइनस वन और इन दोनों के साथ एक्स वाई है तो आ गया एक्स वाई। अब माइनस एट के साथ कोई भी टर्म नहीं है जिसको ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जाए तो उसको हम एज इट इज़ यहाँ पर लिख लेंगे। तो ये हमारा फाइनल आंसर है या इनकी, इनका जो सम है दोनों Polynomials का ये हमारे पास आ जाएगा। तो इसको अगर हम वर्टिकल मेथड के साथ कंपेयर करें तो सेम ही आंसर है, twelve x minus one x square minus two x cube minus one x y minus eight. तो इस तरह से हमने दो Polynomials को ऐड किया वर्टिकल मेथड और हॉरिजॉन्टल मेथड से। तो आज की वीडियो में हमने देखा कि हम Polynomials को उनकी टर्म्स का ख्याल रखते हुए किस तरह से ऐड करते हैं।